Hello everyone, been a long day. बहुत सारी आज क्लासेस भी थी, आज एक वर्कशॉप भी था, बहुत सारी चीजें थी, डिस्कशंस थे। चलो स्टिल बहुत लेट बन रहा है Forex वीडियो, इसलिए सुबह सुबह डल जाएगा, आपको अर्ली मॉर्निंग मिल जाएगा। तो पेयर्स की तरफ देखते हैं, सबसे पहले गोल्ड देखते हैं। Gold third touch trend line पे कर चुका है डेली टाइम फ्रेम पे। पिछले हफ्ते भी बनाया था तो सेम मॉर्निंग स्टार बना था, उतना अच्छा तो मॉर्निंग स्टार नहीं था बट ऊपर विक थी, बट यही मॉर्निंग स्टार था। हम यही बोल रहे थे कि एक बार ये रीटेस्ट दोबारा कर सकता होगा, दोबारा रीटेस्ट किया, दोबारा ग्रीन कैंडल दिया है और बहुत ही मतलब परफेक्टली ये ना one nine two five dollars पे एक रेजिस्टेंस ले रहा है। तो अपन को क्या दिख रहा है, हाई चांसेस अगर मार्केट 200 मूविंग एवरेज और ट्रेंड लाइन दोनों का कन्फ्लुएंस है, अगर ब्रेकआउट दे दिया डेली टाइम फ्रेम पे, यानी कि आपको मालूम चलेगा मंडे मॉर्निंग को नहीं ट्यूसडे मॉर्निंग को, Tuesday morning if you see gold bullish तो you can bet on gold कि अब ये लंबे समय तक ना स्विंग ट्रेडिंग मोड में दो हजार डॉलर के ऊपर क्रॉस करेगा, अगर ये आपको Tuesday morning daily time frame पे बुलिश दिखता है तो। ओके ठीक है। अब छोटे टाइम फ्रेम ट्रेडिंग की बात करते हैं, तो पहले अपन जाएंगे स्मॉल टाइम फ्रेम पे। Let's go to one hour. One hour time frame पे जाएंगे तो वन आवर के पहले ना फोर आवर पे भी इंटरेस्टिंग कुछ बना रहा है, वो भी देख लेते हैं। इंटरेस्टिंग ये है फोर आवर पे कि ये बना रहा है inverted head and shoulder, inverted head and shoulder chart pattern. Market ने सपोर्ट लिया, फिर एक फेक ब्रेकआउट दिया, फिर से एक वी शेप पैटर्न पे रिकवरी ली, तो ये भी एक बुलिश सिग्नल है। तो दो टाइम फ्रेम पे मार्केट यहाँ पे बुलिश दिखा रहा है अपन को, बट वही ब्रेकआउट करेगा तभी कोई मतलब है, मतलब ऐसा शुरुआत में जल्दी जल्दी ट्रेड लेने का फायदा नहीं है। तो जोन भी मैंने मार्क कर दिया है, स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल तोड़ेगी इसको चार घंटे के टाइम फ्रेम पे 1939 1940 टूटेगा, यानी कि मूविंग एवरेज, तो अपन लॉन्ग जा सकते हैं, इस मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करता आ रहा है। तो this is gold on four hour time frame. Let's talk about smaller time frame. fifteen minute time frame पे जाएंगे तो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे भी अपन को ब्रेकआउट बुल फ्लैग जैसा दिख रहा है। हो सकता है मार्केट थोड़ा और नीचे आए, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम के टू हंड्रेड को सपोर्ट ले, ब्रेकआउट करे, तो तीनों एंगल पे गोल्ड बुलिश है। अभी देखते हैं कहाँ खुलता है, क्या होता है। अगर बुलिश होता है तो आप इसको वन नाइन थ्री टू के ऊपर कैच कर सकते हो, ठीक है। और स्मॉल टाइम फ्रेम पे तो अगर ये नीचे आता है टू हंड्रेड मूविंग एवरेज पे, मतलब अगर, अगर ये मान लो कुछ ये आता है इस तरीके से, तो अपन यहाँ भी पकड़ सकते हैं, नीचे ये भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर नीचे तोड़ दिया तो, तो डायरेक्टली शॉर्ट नहीं करते, वेट करते कि ये रिटेस्ट करे। This is gold. अब अच्छा जो बन रहा है जीबीपी यूएसडी पे अप ट्रेंडिंग है ये पेयर, काफी बढ़िया अप ट्रेंड पे जा रहा है, ब्रेकआउट किया, सपोर्ट लिया और अच्छा एक रेजिस्टेंस पॉइंट पे है। तो अभी क्या है, डबल टॉप पैटर्न बन सकता है चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। अगर यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये देखो इस तरीके से ऐसा बना हुआ है, ये, ये ऐसा भी बन सकता है। तो अगर ये ऐसा डबल टॉप बना, एम है, एम, अगर ये एम ये चीज करता है चार घंटे में, चार घंटे की दो कैंडल तीन कैंडल बनती तो बारह घंटे में वो एक घंटे की, यानी कि ये पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे अच्छा सेल ट्रेड मिल जाएगा अपन को। तो जीबीपी यूएसडी अगर अपन देखेंगे तो it is एट व्हाटएवर कौन से लेवल पे है, वन पॉइंट, तो इसको वन आवर टाइम फ्रेम पे शिफ्ट कर देता हूँ। ओके, बढ़िया, परफेक्ट लेवल्स है। अब इसको पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे शिफ्ट कर दो। आपको क्या करना है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे ना एक वीकनेस ढूंढनी। वीकनेस किसको बोलते हैं, यहाँ पे डबल टॉप मिल जाए अपन को, या तो फिर मार्केट नीचे आए ऊपर जाए फिर एक सपोर्ट तोड़ दे। अगर अपन को कुछ इस तरीके का मिलता है, या मार्केट ये ना करे, मार्केट कंसोलिडेट करे, हल्का ब्रेकआउट करे, फेक आउट करके सपोर्ट तोड़ दे, तो you need to find weakness. तो बड़े टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस पे, तो छोटे टाइम फ्रेम पे अपन को क्विक सेल ट्रेड मिलके आप बुक करके निकल सकते हो। एनजीडी कैड पे जाते हैं तो ये क्या डाउन ट्रेंडिंग स्टॉक पेयर है, नीचे ही जा रहा है। नीचे जाने के बाद फिर से high low, lower high, lower low, lower high, lower low, अभी इक्वल हाई पे आ गया, यानी यहाँ भी ये एक तो डाउन ट्रेंड में वीक है और अभी रेजिस्टेंस में है। तो अगर यहाँ भी अपन को ये एक सपोर्ट तोड़ता देखे, ठीक है, वन आवर टाइम फ्रेम पे जाके लेवल देता हूँ, वन आवर टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो ये एकदम परफेक्ट डबल टॉप है भाई, नेकलाइन टूटेगा, यहाँ भी सेम, सेम बात है, यानी कि ये अगर इस तरीके से आके नेकलाइन तो तोड़ देगा तो यहाँ पे एक सेल ट्रेड इनिशिएट होगा दैट यू कैन टेक। तो एनजीडी यूएसडी है टारगेट, ये वाले आप बना सकते हो या ये वाला बना सकते हो। एयूडी सीएडी क्या है, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे दो बार ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके वी शेप रिकवरी लिया, मूविंग एवरेज भी है वहां पे, कन्फ्लुएंस है। तो अगर ये ब्रेकआउट देता है point eight eight nine zero one के ऊपर तो हमको अच्छा टारगेट मिल सकता है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, लेवल्स निकालने मैं बना के देता हूँ, ये बनता है पहला, ये बनता है दूसरा, ये दो टारगेट्स अपन को यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से मिल सकते हैं, जो कि बहुत ही बड़े टारगेट्स है। आप यहाँ पे पिवट इंडिकेटर यूज कर सकते हो अगर आपको टारगेट बड़ा लग रहा है तो। थर्टी मिनट टाइम फ्रेम है, बहुत बड़ा नहीं है मेरे हिसाब से, ये फोर आवर टाइम फ्रेम नहीं, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम है। It's forty one pips only, I think good target. तो स्टॉप लॉस भी यहाँ कहीं आएगा इस लेवल के नीचे, you can trade. GBP C H F fifteen minute time frame है कैसा, ये आपको एक head and shoulder sort of pattern दिख रहा है आपको, मूव, और ये मूविंग एवरेज के पास है, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम है। तो यहाँ पे अगर मार्केट तोड़ता है ना इस one point one three eight three eight को, ये भी बहुत अच्छा पैटर्न है अपने लिए। अगर ये तोड़ता है तो हम यहाँ पे एक बहुत अच्छे सा लो ढूंढ सकते हैं, ये वाला one point one three one seven nine और दूसरा one point one three four six two, these two can be good targets. मैंने आपको सारे के सारे डायरेक्शनल ट्रेड्स दिए हैं, यानी कि एक में भी ये नहीं बोला कि ऊपर दोनों नीचे जा सकता है। अगर वो जो बोला नीचे जा सकता है वो ऊपर जा रहा है तो ट्रेड मत करना, लेकिन अगर जो बोला नीचे जा रहा है वो नीचे ही जाता है तो ट्रेड करना, अदरवाइज छोड़ देना, ठीक है। तो क्योंकि आपको बहुत ऑप्शन मिले, one two three four five options you have, और सबके लिए मैंने गोल्ड पे जैसे कि मैंने बुलिश देखा तो बुलिश ही ट्रेड देखो, सेल आए तो छोड़ दो, जीबीपी यूएसडी पे मैंने जो देखा तो इस तरीके से आपको दिया है, ठीक है। ओके, फाइनली आपको ये वीडियो मिला सुबह और आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट दे रहा हूँ ताकि आपको मालूम चले। Forex फंडिंग चैलेंज का वीडियो मैंने बना दिया है और उस पे जो हमको यू नो हमको जो बैकलिंक्स बनानी है जिस पे आप अपलोड करोगे अपने स्क्रीनशॉट, उस पे काम कर रहे हैं। मे बी वो ट्यूसडे, अगर आज मंडे को आना होगा तो आज ही आ जाएगा, तो ट्यूसडे कल तक तो आ ही जाएगा। तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट। और फंडिंग चैलेंज है तो ऑब्वियसली बात है आपको बहुत अच्छे ऑप्शंस है कि आप उस पर पैसे कमा सकते हो। ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर तक की फंडिंग उसमें आपको मिल सकती है। तो उसके रूल्स वगैरह देख के आप उस पर अप्लाई कर सकते हो। अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दो जो भी ट्रेडर्स हैं। हंड्रेड डॉलर कोई फीस नहीं रखी, जीरो फीस, सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट आपका, और कोई फीस नहीं रखी है, और हंड्रेड डॉलर मिनिमम डिपॉजिट है, तो कोई भी करके, और वो मेरे को नहीं देना, खुद अपने अकाउंट में डाल के खुद को ट्रेड करना है, because we are we we would love to have new traders who are good at practical trading, who have applied everything. तो great opportunity, please share this video कि आने वाला है, फोन करके बताओ, मैसेज करके बताओ कि फंडिंग चैलेंज आने वाला है, अप्लाई करने वाला है। Be ready for that. You know the only one criteria, you need to have an account open through my link, कोई बड़ी बात नहीं है, पैसे भी नहीं लग रहे फीस वगैरह लास्ट टाइम टाइम। तो make sure you have an account with us, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं आपको और किसी वीडियो में। All the very best for this week, thank you so much.